हेलो दोस्तों, S.k Electronics work में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हो आप? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे, अच्छे रहोगे और भगवान आप सभी को खुश रखे। दोस्तों जो Crt Tv होता है, मुझे काफ़ी सारी कमेंट आई थी, मैंने इसलिए वीडियो बनाई थी। मैं चाह नहीं रहा था इस वीडियो को बनाना, पर समझ लीजिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। जो नए मैकेनिकल हैं उनके लिए खास बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। दोस्तों कोई भी आप इलेक्ट्रॉनिक्स चीज़ आप रिपेयर करने जा रहे हो या कुछ भी, तो आपको उस चीज़ में पता होना चाहिए इसमें कहाँ पे कितना करंट होता है और आपको यहाँ पे से करंट लग सकता है या नहीं। तो दोस्तों इसी वीडियो में हम यही चर्चा करेंगे और आपको दिखाएंगे और हाथ भी लगा के दिखाएंगे और बताएंगे कहाँ पे क्या होता है। जो Crt Tv होता है दोस्तों, खोलने से पहले मैं आपको बता देता हूँ कहाँ कहाँ पे आपको करंट होता है, कहाँ पे आपको करंट लग सकता है, जिससे आपको सेफ रहना है। अब ये मेरे पास Crt Tv है। अब मेरे पास जैसे रिपेयर होने के लिए आया, अब मैंने इसे खोल लिया, मुझे कहीं पे कहाँ पे हाथ लगाना है भाई, जहाँ पे मैं सेफ़ रखूँ और जहाँ पे नहीं लगाना, कैसे बच सकता हूँ, तो यही है। अब मैं इसे ऑन कर लेता हूँ सबसे पहले। इस देखिए मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो हमारा इसमें सेक्शन जो होते हैं करंट वाला, एक प्राइमरी होता है, एक सेकेंडरी। प्राइमरी दोस्तों, प्राइमरी में तो करंट होता ही होता है। देखिए मैंने टीवी को ऑन कर लिया है। यहाँ पे सबसे पहले प्राइमरी सेक्शन में सप्लाई वाला सेक्शन में आते हैं। देखिए जो स्टार्ट होता है जहाँ से करंट और एंड होता है वो बताएंगे। जो स्टार्ट होता है दोस्तों हमारा प्राइमरी से होता है, यानी कि जहाँ पे हमारी मेन लीड लगी होती है, मेन लीड सेक्शन, और ये कोयल और मेन कैपेसिटर और फ्यूज़ होता है, वो हमारा प्राइमरी सेक्शन होता है। देखिए सेट ऑन है हमारा अभी, ठीक है। यहाँ पे हमारी जो प्राइमरी सेक्शन है इसमें लाइन खींची होती है, ये जो ब्लैक लाइन देख रहे हैं आप ये, और ये ऑप्टोकपलर के बीचों बीच जाके एस एम ट्रांसफार्मर बीचों बीच जाके ये, ये इस हीट सिंक के पास ख़त्म हो जा रही है। तो इधर का जो एरिया अपने पास का, ये हमारा प्राइमरी सेक्शन है। तो इसमें हमारा फुल करंट होता है दोस्तों, इसे छेड़ने की आपको ज़रूरत नहीं है। जब आपका टीवी ऑन हो, यहाँ पे इतना हैवी करंट होता है कि आपको बहुत झटका लग सकता है। एक यहाँ पे अर्थिंग का रेजिस्टेंस लगाया करता है। वैसे तो इसमें करंट तो हर जगह होता है अर्थिंग का, पर वो बहुत ही नॉर्मल होता है, बहुत ही बराबर। पर दोस्तों ये जो हमारा प्राइमरी सेक्शन का है उरले हाथ की तरफ, जिधर फ्यूज कोयल मेन कैपेसिटर बड़े वाला लगा है, मेन लीड लगी है, और जो हमारी पीटीसी कोयल के पास लगा हुए हैं, यहाँ पे डिको डिकोजिंग कोयल की जो जिक लगी हुई है, ये सारा दोस्तों हमारा करंट का एरिया होता है, ठीक है दोस्तों। और दोस्तों जो कुछ इस फील्ड में काम करते हैं वही इस वीडियो को देखना, जो घर पे करते हैं दोस्तों वो मत देखिएगा, आपको नुकसान है। अब जैसे यहाँ पे देखिए मैंने उल्टी करी, बोर्ड को उल्टा करा तो प्राइमरी सेक्शन में देखिए लाइन खींची हुई है यहाँ पे, देखिए मैं अभी आपको दिखा दूँ। देखिए वो सफ़ेद सफ़ेद जो देख रहे हैं, जो सफ़ेद से ऊपर का एरिया वो हमारा प्राइमरी सेक्शन का इधर इधर की तरफ, तो यहाँ पे हमारा फुल करंट होता है हर एक कंपोनेंट में। सेकेंडरी सेक्शन में दोस्तों कहाँ पे होता है, आप सेकेंडरी सेक्शन में आते हैं, ये जो हमारी एच टी होती है, ये एच टी का जो रेड कलर का जो ऊपर वायर गया हुआ है ये कैप के बाद, यहाँ पे फुल करंट होता है। इसका आपको चार पाँच सेंटीमीटर दूर ही रहना है इतने एरिया में, इतने एरिया में आपको चार पाँच सेंटीमीटर कम से कम इसके दूर रहना है। इसके बिल्कुल पास, पास में आओगे अगर आप, तो आपको दोस्तों पहले आपके बाल खड़े होंगे, बाल खड़े होने के बाद आपको इसमें हवाई करंट लगेगा और ये फिर एकदम कितना कड़ा झटका लगेगा कि आपका हाथ भी सुन्न कर सकता है, ठीक है। तो इसके पास आपको बिल्कुल भी नहीं जाना है। फिर आती है योक कॉइल। देखिए योक कोयल के जो तार लगे होते हैं दोस्तों, दो हॉरिजॉन्टल दो वर्टिकल। तो दोस्तों हॉरिजॉन्टल में ज़्यादा इसमें करंट होता है, वर्टिकल में भी होता है, पर वर्टिकल में थोड़ा इतना नहीं होता है। तो आपको कहना मतलब ये है कि दोनों तार पे कभी भी एक साथ हाथ नहीं लगना चाहिए, एक पे लग जाए तो कोई दिक्कत नहीं, करंट नहीं लगेगा। अगर आपका दोनों पे लग जाता है, देखिए यहाँ पे योक कोयल के इसमें नीचे दिए गए हैं, इसमें जो योक कोयल है तो कॉपर वाली यहाँ पाँच जो चार जो तार लगे होते हैं, दो हॉरिजॉन्टल दो वर्टिकल, तो यहाँ पे जो ये वोल्टेज जाती हैं ये भी ई एस टी से होकर जाती हैं, ये भी हाई वोल्टेज हो जाती हैं। तो ई एस टी के पास की जो जितनी वोल्टेज होती हैं दोस्तों करीब करीब बहुत हैवी होती हैं। देखिए मैंने आपको बता दिया, देखिए मैंने जूते पहने हैं, बाकी सेकेंडरी सेक्शन में मैं हाथ लगा रहा हूँ कहीं भी, देखिए वैसे करंट नहीं मार रहा है, लेकिन अगर ई एस टी सेक्शन को हम छेड़ते हैं तो करंट आपका मार देगा। अब इसे मैं बोर्ड को पीछे से करूँगा, मैं ज़रा भी आपको दिखाऊंगा। चलो उसके पहले मैं आपको ऊपर की तरफ बता देता हूँ। देखिए जो हमारा बेस सेक्शन है, यानी कि जहाँ पीछे की तरफ लगा होता है पीछे ट्यूब पे, तो यहाँ पे भी दोस्तों हमारा हैवी करंट होता है। ये तीन ट्रांजिस्टर लगे होते हैं, देखिए यहाँ पे तीन ट्रांजिस्टर लगे आर जी बी के, यहाँ पे कलर के होते हैं, रेड ग्रीन यो और वहाँ पर जो ब्लू होता है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ तीन ट्रांजिस्टर होते हैं, इसमें 180, किसी में 220, किसी में ज़्यादा करंट भी मिल जाता है, डीसी वाला मिलता है। पर दोस्तों डीसी वाला भी अगर आपका एक ग्राउंड पे और डीसी के पॉजिटिव पे हाथ लग जाए तो करंट बहुत हैवी मार सकता है। तो दोनों तार अब यहाँ पे कभी भी ना छुएँ, या दोनों हाथ से कभी भी यहाँ पे ना छुएँ। एक उंगली अगर एक सिरे पे लगती है तो करंट नहीं लगेगा, अगर दोनों सिरे पे आपके यहाँ पे उंगली लगती है तो करंट हमेशा लगेगा लगेगा, क्योंकि 180 वोल्ट हमारी ई एच टी जनरेट करके यहाँ तक पहुँचाती है और उसे वो कलर में आपके ड्राइव आती है और वो आपको अलग अलग बांटता है बेस पे। तो ई एच टी से ही यहाँ पे हमारी इस वाली पे जाती है और ई एच टी से ही हमारी योक कोयल पे जाती है और ई एच टी से ही हमारी सी आर टी जो बेस जो लगा हुआ है उस पर जाती है। अब देखिए बोर्ड को हम पीछे कर लिया, वहाँ का काम खत्म हो गया, तीन जगह बता दिया। देख लीजिए पीछे, पीछे की तरफ से देखिए, अब इतना ये जो पट्टी खींच रही है ये वाला एरिया, ये जो हमने पट्टी खींच रखी है ये खिंची हुई आती है, सभी कंपनी के बोर्ड पर आती है। ये, ये इतना सेक्शन दोस्तों हमारा सेकेंडरी हो गया और ऊपर का सेक्शन हमारा प्राइमरी हो गया। ये जो ये वाला एरिया देख रहे हो, ये वाला, ये, ये वाला, तो ये हमारा प्राइमरी सेक्शन है, यानी जिसमें फुल करंट रहता है। इसको देखिए टीवी ऑन है इस समय, अगर हम ऊपर हाथ लाएंगे तो करंट मार सकता है। पर जब आप इस दोस्तों इसका काम करो, टीवी का, इलेक्ट्रिकल का जो भी, तो जूते काफ़ी अच्छी क्वालिटी के पहनने चाहिए, फोम वाले, आपके चप्पलों में नहीं रहना है। और जो आपको कुर्सी पर बैठ के काम करना है तो आपको करंट हल्का सा लगेगा, छू के चला जाएगा, करंट नहीं लगेगा। अब यहाँ पे देखिए सेकंड सेक्शन में हाथ लगा रहा हूँ, करंट नहीं लग रहा है। पर लेकिन जो ई एच टी सेक्शन है, ये, ये जो हुआ है ई एच टी सेक्शन में आपको करंट लग सकता है, क्योंकि इसमें आपकी 180 वोल्ट भी होती हैं, 110 भी होती हैं, दोनों पे लग सकता है, पर एक पे नहीं लगेगा इतनी जल्दी। पर यहाँ पे करंट आपको छेड़ना नहीं है ई एच टी सेक्शन में और प्राइमरी सेक्शन में। सेकेंडरी सेक्शन में आप कितना भी छेड़ लीजिए कोई दिक्कत नहीं है। प्राइमरी और सेकेंडरी सेक्शन पहचानने मैंने तरीका बता दिया, पट्टी खिंची होती है और मेन लीड जहाँ पे लगी होती है वहाँ का एरिया प्राइमरी होता है। तो ये जो प्राइमरी सेक्शन है इसमें करंट और सेकेंडरी सेक्शन में ई को छोड़ के बाकी कहीं भी करंट नहीं होता है। ये इतना एरिया जो देख रहे हैं इसमें कहीं भी करंट नहीं है, कहीं भी हाथ हम लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जो ये ई का एरिया है और प्राइमरी एरिया दोनों को बराबर मान लीजिए, इनमें करंट होता ही होता है। और योक कॉइल में भी आपका करंट होता है और जो यहाँ पे सी आर टी बेस जो पीछे की तरफ लगा होता है तो इसमें भी आपका दोस्तों करंट होता है। और ये सो हैवी है, ये वाला तो दोस्तों सभी को पता है, ये वाला करंट जो है ई टी कैप के चारों तरफ जो होता है चार चार पाँच पाँच सेंटीमीटर से दूर रहना है, इतना सही है। अगर इसके इतने पास में आते हो तो पहले आपके बाल खड़े होंगे हाथ के और तब आपको करंट लगेगा, बहुत हैवी वाला। तो इसलिए मैंने आपको बता दिया योक कोयल, ई एच टी कैप और जो आपका सी आर टी बेस है, इन पे आपको बिल्कुल भी हाथ नहीं लगाना। और प्राइमरी सेक्शन तो है ही दोस्तों, प्राइमरी सेक्शन तो सभी को पता है, और आपका योक कोयल सेक्शन, इन पे बिल्कुल भी आप नहीं लगाना है, वरना और बाकी करंट इसमें कहीं नहीं होता, आराम से काम कर सकते हो। तो आई होप मेरे भाई आपको वीडियो पसंद है, प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों शेयर करना। जय हिंद।